दो साल से ऊपर हो गया अभी तक बिहार पुलिस, बिहार दरोगा कांस्टेबल का या फिर डायल 112 के तहत कोई भी वैकेंसी अभी तक नहीं आया है। पहले दोस्तों 8,415 पदों पे आया था या फिर कहिए 11,880 पदों पे लगभग 10 लाख से भी ज़्यादा कैंडिडेट अप्लाई किए थे पिछली बार। और यहाँ पे दोस्तों अब लोग इंतजार कर रहे हैं, दिसंबर से ही पूरा माहौल बना हुआ है कि बिहार दरोगा का भर्ती आ रहा है, बिहार पुलिस का भर्ती आ रहा है, बिहार में डायल 112 के तहत आ रहा है, सत्तर हज़ार वैकेंसी आ रहा है, पैंसठ हज़ार आ रहा है, चालीस हज़ार आ रहा है, लेकिन अभी तक दोस्तों आया नहीं है। पदों का सृजन हो गया है, ठीक है, पदों का सृजन हो गया है। वहां पे बता दिया गया है कि लगभग इतने पुलिस बल की जरूरत है और यहाँ पे तेईस हजार करीब आपको दरोगा और पैंतीस हजार सिपाही के नए पदों का सृजन कर लिया गया है। लेकिन कितना कितना आएगा ये अभी तक ये चीज कंफर्म नहीं हुआ है, ठीक है, क्योंकि ये तीन चार चरणों में संपन्न होगा, एक ही बार में आपका सत्तर हजार वैकेंसी नहीं आ जाएगा। ये सोचिएगा कि पैंसठ हज़ार साठ हज़ार एक के बारे में वैकेंसी आ जाएगा, ऐसा कोई बात नहीं है। पिछली बार आठ हज़ार चार सौ पंद्रह पदों पे आया था ना, इस बार भी देखिएगा लगभग सात हज़ार साढ़े सात हज़ार यही आपका बिहार पुलिस का रहेगा। और यहाँ पे डायल 112 के तहत भी आपका आएगा, तो वो तो दोस्तों अब इसमें दो तीन चीज़ें हैं, देखिए डायल 112 के तहत भी आएगा और बिहार पुलिस बिहार दरोगा का भी आएगा। अब घबराइए मत दोस्तों, माहौल पूरी तरह से बन चुका है। अब सीएसबीसी देखिए कब अपने साइट पे बिहार पुलिस के पदों को लेकर के नोटिफिकेशन जारी करता है, क्योंकि यही दोस्तों जारी करता है। और बीपीएसएससी क्या करता है कि अपने साइट पे दरोगा के भर्ती को लेकर के नोटिफिकेशन डालता है। लेकिन माहौल इतना दोस्तों अब बन चुका है, लोग इंतजार कर रहे हैं, लगभग 10 लाख से ज़्यादा कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं कि सत्तर हज़ार वाला कब आएगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों अनाउंस हो गया है कि लगभग देखिए यहाँ पे सत्तर हज़ार पदों पे यहाँ पे अब पुलिस विभाग में होगी पचहत्तर हजार बहाली, पचहत्तर हजार लेकिन एक बार में नहीं होगा, लेकिन होगा होगा सात हजार आठ हजार आपको बिहार पुलिस के तहत आएगा, दो ढाई हजार, दो हजार से लेकर के ढाई हजार के बीच में दरोगा का भर्ती आएगा दोस्तों। और सब मिलाकर के डायल 112 के तहत भी आएगा। तो ये आपको देखने को कब मिलेगा, मार्च पंद्रह मार्च के बाद दोस्तों कोई ना कोई नोटिफिकेशन सीएसबीसी के साइड पे आपको देखने को मिल जाएगा। दो साल से ऊपर होने वाले हैं। अब दोस्तों ये ज़्यादा दिन लगने वाला नहीं है, मंजूरी ऊपर से कैबिनेट से मंजूरी मिल चुकी है। अब केवल कोर कमेटी का गठन होगा, उसके बाद मीटिंग होगा, कितना कितना पद अलॉट करना इस, इसको लेकर के विचार विमर्श होगा, उसके बाद आपको नोटिफिकेशन डाल दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों अभी के बस इतना ही, मिलते हैं अपने साथ, तब तक लीजिए।